राम राम दोस्तों, मैं मंजीत कुंडू किनाला और आप देख रहे हो रियल हरियाणा। आप सबको पता है हरियाणा के अंदर पंचायत चुनाव चले हुए थे, लेकिन अब समाप्त हो चुके हैं। कल जितने भी सरपंच थे, पंच थे, जिला पार्षद के उम्मीदवार थे, सबने अपनी अपनी शपथ ग्रहण की है। तो अपने साथ एक ऐसी कैंडिडेट मौजूद है गांव कोथकला से, जो सर्वसहमति से मेंबर पद के उम्मीदवार चुने गए हैं। राम राम जी।
राम राम जी।
के नाम जी?
ज्योति रानी।
आपके अंदर ऐसी क्या खासियत थी कि वार्ड ने आपको घर बैठे मेंबर का पद दे दिया?
Real haryana को राम राम। हमारे वार्ड पंद्रह में हर बार सर्वसम्मति से बनाए जाते हैं मेंबर के पद पर।
अगर इस बात इस बार बात करें सरपंच चुनाव की या कोई भी जो भी चुनाव थे, जिला पार्षद के, सरपंच के, पंच के, ब्लॉक समिति के, इसके अंदर 50 परसेंट महिलाओं को सीटें दी गई है, इसके बारे में आपकी क्या राय है?
इस बारे में मेरी राय है कि हमें सरकार की तरफ से आगे बढ़ने का मौका मिला।
तो आगे आने वाले टाइम में भी क्या ऐसा लागू रहोगा या फिर बंद कर दी जाओगी ये सीटें?
लागू रहनी चाहिए।
लागू रहनी चाहिए। आप किस वजह से इस मैदान में उतरे हो? क्या वजह आपने आपके वार्ड में ऐसी क्या खामियां दिखी, अगर मैं इस पद पर आती हूँ तो मैं ये काम जरूर करवाऊंगी?
मेरे शादी को दो साल हुए हैं और मैंने जब से यहाँ कदम रखा है तो यहाँ बहुत सी परेशानियाँ हैं। सबसे पहले तो पानी की समस्या, गलियों की समस्या, शमशान घाट की समस्या और इसलिए इसलिए मैंने कुछ सोचा कि इसमें पंच में हिस्सा लिया और हम तेरह लेडीज़ हैं, हमने सबने सब मिलके बैठ बैठ के वार्तालाप की है कि कुछ आगे अच्छा करने की कोशिश, गांव को आदर्श गांव बना लिया जाए।
गांव को तो मतलब आपका मेन उद्देश्य यही है कि अपने गांव को एक आदर्श गांव बनाना है।
हाँ।
तो आगे आपकी क्या राय रहेगी, क्या राजनीति में दोबारा आना चाहोगे आप?
हाँ।
कौन से पद के लिए?
वो टाइम बताएगा।
टाइम बताएगा। तो आगे आन जो भी अगला इलेक्शन आएगा उसके अंदर जितनी भी महिलाएं कैंडिडेट आएगी, आप उनको क्या राय देना चाहोगे?
मैं राय देना चाहूँगी कि सब इस गांव को अच्छे से बढ़ चढ़ कर भाग लें और गांव की सभी समस्याओं का हल करें।
बढ़ चढ़ कर भाग आप भी एक युवा हो और आजकल देखने को मिल रहा है कि युवा में बहुत ज़्यादा नशा के शिकार होते जाने लग रहे हैं, तो आप इसके बारे में क्या राय रही?
मैं इसको रोकने की कोशिश करूँगी।
किस प्रकार?
लोगों को समझाया जाएगा, बिठा कर समझाया जाएगा कि नशा को छोड़कर हम पढ़ाई या खेल की तरफ जाएँ और नशे से हमारी सेहत पर भी बुरा असर पड़ता है। और अगर अगर हम पढ़ाई या खेल की तरफ जाएँगे तो हमारा नाम रोशन होगा, हमारे माँ बाप का नाम रोशन होगा, हमारे गाँव का भी नाम रोशन होगा।
लास्ट में आप अपने ग्रामवासियों से क्या अपील करना चाहोगे या संदेश देना चाहोगे?
हमारे गाँव में अब इलेक्शन ख़त्म हो चुका है। मैं यही कहूँगी कि हमारे गाँव में गाँव को आदर्श गाँव बना लिया जाए और अच्छे से अच्छे काम। हमारे गाँव के जो अनिल सरपंच हैं वो पहले भी गाँव में सरपंच रह चुके हैं और वो ज़्यादा बहुत ही अच्छे इंसान हैं। गाँव में गाँव को अच्छा बनाने की कोशिश करेंगे और।
तो आप सबने पंच के विचार सुने, इनके विचार कैसे लगे आपको अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर रखें।